Hello friends, welcome to my YouTube channel technical Gyan. Friends, आज हम हम आपको बताने वाले हैं कि how to convert HP to ampere और HP to ampere calculation. दोस्तों, यह video motor से रिलेटेड है, तो इसके लिए प्लीज़ video को एंड तक देखते रहें। और अभी यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें तथा पास में पड़े बेल आइकन बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपका आपसे कोई भी video मिस ना हो। तो चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं video को। यहाँ पर देखिए दिया है single phase system and three phase system. Friends, यह video motor को क्योंकि हम हॉर्स पावर में मापते हैं जैसा कि उसकी यूनिट होती है, तो जैसा इसमें दिया है क्या three H P motor single phase में, तो आज हम आपको करंट निकालना बताएंगे कि कैसे three single phase motor and three phase motor का करंट कैसे निकाला जाता है। और video को लास्ट में हम आपको एक शॉर्ट शॉर्टकट ट्रिक बताने वाले हैं जिससे आप चुटकी में इस हॉर्स पावर को आप निकाल सकते हैं, करंट को निकाल सकते हैं, सॉरी motor के। तो इसके लिए video को एंड तक ज़रूर देखें। तो हम जानते हैं कि I equal to power upon voltage into power factor, और ये पावर फैक्टर फ्रेंड्स ये जो होता है motor के जो प्लेट होता है कि उस motor के ऊपर प्लेट होता है उस पर लिखा होता है कि कितना इसका पावर फैक्टर है। तो इसके लिए आप वहाँ से देख लेंगे। तो आइए देखते हैं HP टू वाट। तो हम जब motor को वाट में चेंज करते हैं तो हम जानते हैं कि एक हॉर्स पावर बराबर होता है सात सौ छियालीस वाट। तो अब हम इसको, हमें दिया क्या है, तीन हॉर्स पावर को चेंज करना है, तो इसलिए three H P equal to three into seven hundred forty six equal to आएगा बाईस सौ अड़तीस वाट। तो हम जानते हैं फार्मूला I बराबर power upon voltage into power factor. तो हम इसमें, और दोस्तों पावर फैक्टर जो होता है हमेशा एक से कम ही होता है। तो इसके लिए motor में हम जो सिंगल फेज़ motor होता है उसके थ्री फेज़ motor जो भी motor है उसके लिए पावर फैक्टर हमारा जीरो दशमलव आठ से जीरो दशमलव आठ पाँच के बीच में लिया जाता है और पावर फैक्टर का कोई भी यूनिट नहीं होता है। तो हम क्या करेंगे, और यहाँ पर हम वोल्टेज क्या ले रहे हैं, सिंगल फेज़ के लिए वोल्टेज हम दो सौ तीस वोल्ट का ले रहे हैं, ठीक। तो यहाँ पर आइए देखते हैं। तो फार्मूला जैसा कि होता है equal to power upon voltage into power factor. तो हमने क्या किया, बाईस सौ अड़तीस रख दिया और वी वी के अपान में दो सौ तीस वोल्ट गुणे जीरो दशमलव आठ पावर फैक्टर हो गया। तो इसको आप सॉल्व करोगे तो आएगा कितना, बारह दशमलव एक छः तीन ampere. तो ये हो गया तुम्हारा सिंगल फेज़ के लिए। तो अब आते हैं थ्री फेज के लिए। तो फ्रेंड थ्री फेज सिस्टम के लिए हमें एक क्वेश्चन दे दिया, एग्जांपल है, जैसा कि ये एग्जांपल ले लेते हैं फाइव हॉर्स पावर motor. तो हमें फाइव हॉर्स पावर motor का हमें करंट ज्ञात करना है। इसके लिए हम क्या करेंगे, क्या है, फाइव हॉर्स पावर टू वाट। तो वाट में चेंज करने के लिए हमने क्या किया है, इसमें क्या करेंगे, सात सौ छियालीस से मल्टीप्लाई कर देंगे। देखिए फाइव इंटू सात सौ छियालीस इक्वल टू हो जाएगा सैंतीस सौ तीस वाट। तो और हम जानते क्या है, so we know that current I equal to सैंतीस सौ तीस बटे voltage V into power factor. तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम थ्री फेज ले रहे हैं, तो इसके लिए वोल्टेज का मान हम क्या कर रखेंगे, रूट थ्री इंटू चार सौ पंद्रह वोल्ट। यहाँ पर जो वी होता है रूट थ्री का मतलब कि ये थ्री फेज को शो कर रहा है, ये चार सौ पंद्रह वोल्ट, और पावर फैक्टर हमारा सेम रहेगा पॉइंट एट। तो नीचे हम आई में I equal to फार्मूले में रख लेंगे क्या, सैंतीस सैंतीस सौ तीस बटे में चार सौ पंद्रह गुणे root three into point eight. तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो आएगा सैंतीस सौ तीस बटे पाँच सौ पचहत्तर। तो इसको जब डिवाइड करेंगे हम तो आएगा क्या, six point four eight six ampere. तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि जैसा कि सिंगल फेज में हमारा करंट का मान इतना आ रहा है बारह दशमलव एक छः तीन, और इसमें थ्री फेज में आ रहा है six point four eight six. तो फ्रेंड्स अब हम आपको एक शॉर्टकट ट्रिक बताने वाले हैं, तो आप देखते रहिए video को एंड तक। तो प्लीज़ video को देखते रहिए। देखिए शॉर्टकट ट्रिक, तो शॉर्टकट ट्रिक क्या है, सिंगल फेज motor के लिए है। सिंगल फेज सिस्टम अगर हमारा है, इसके लिए हमें अगर करंट निकालना हुआ तो हम क्या करेंगे, एच पी टू ampere में कन्वर्ट करने के लिए फार्मूला है, जितना हमें HP दिए रहेगा उसमें थ्री पॉइंट सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो इसमें थ्री पॉइंट सेवन से अगर मल्टीप्लाई आप करोगे तो कितना आएगा, जितना ये निकला है। जैसा कि हमें क्या दिया, थ्री दिया है, थ्री इंटू थ्री पॉइंट सेवन ना। अब इसको सॉल्व करके दिखाते हैं, तीन सत्ते इक्कीस के एक हासिल हो, तीन त्रिका नौ दो ग्यारह, ठीक इसी के अप्रॉक्स में आएगा। तो दूसरा हमारा है क्या, three phase system. Three phase system के लिए क्या है फ्रेंड्स कि आप एच पी टू ampere में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, आप H P into one point three से आप क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। तो आप जैसे ही इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा HP कितना दिया, फाइव इंटू वन पॉइंट थ्री। तो इसमें पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच पाँच एक नौ पाँच एक छः, सिक्स पॉइंट फाइव अप्रॉक्स में देखिए फ्रेंड्स आ रहा है यही। और इसमें करेंगे इक्कीस के एक हासिल तीन तीन नौ दो ग्यारह, अप्रॉक्स आएगा, पूरा एक्यूरेट वैल्यू नहीं आएगा। पर देखिए यहाँ पर सिक्स पॉइंट फोर एट इसको अगर आप सॉल्व करेंगे जितना आएगा, पर इसमें क्या थोड़ा सा फॉल्ट है, ये हमारा जो वोल्टेज है, ये यहाँ पर हमने चार सौ पंद्रह लिया था, यहाँ पर दो सौ तीस लिया था इसके लिए। तो I hope video पसंद आया, अगर video पसंद आया तो प्लीज़ video को लाइक करें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट video में।